हुआ जहां, आज हम बात करेंगे बीव के भारे में चक्का है जहां बीड कर minder कर दुदेगक चलता है कि Cookie वी गारी है चक्का सबस्क्राइब अच्छा रेल में बनता है ये मुस्क्री जो इंडिया मोता है रेल में बनता है और एक बनता बेला बेला धिहाल कि अधिक कर्भाना इंडिया दो जगा है रेट बेला बिहार में तो 25 पर सीडिल करी बेंगलोर से बनता है चो करनाटका में है और बिहार अधिया आता है यह कि इतना से हमारे का पूर्ती नहीं होता है इसके लाबहा भी उसरे देसे मांगाना पड़ता था यूक्रेन से एक परेन और रस्किया का इंद होने के कारण यूक्रेन से अभी दान रेल चका नहीं आ रहा है तो अब इंजन डेलवे में फिलहाद जो मिनिस्टर है हमारे एसमी पेसमे साहब ने अभी एक टेंडर निकाले हैं कि बड़ा नमें फक्ट्री लगाए जाएगा रेल का रेल विल चका करखाना का तो देखते हैं कहां पर ये फक्ट्री बनता है जिससे की आत्मिन भर भारत ब करा है जो कि इसको होते एकसर के उपर ही लगा राता है ने दिए कि एकसर आंए चक्का लगा रहता है एक एकसल पर दो चक्का लगा रहता है कि इसको बोलते हैं एकसल और इसको बोलते हैं बीं एक्सल के यहाद है इसको और यह चक्का इसे बीज़ के दो चक्का है और दो चक्का का रिच जो इनर के दूरी यह अंदर के जोई वह इसको बोलते हैं बील गेज इसको बोलते हैं बील गेज अब गील गेज होता है यानि 1602 मेक्समम होगा अब 1599 मिनमम होगा तो यह डिस्टेंस जो तो चका का इनर से डिस्टेंस इसको बोलते हैं बील गेज और एक बोलता बील बेज जो कर्फिल हो आते हैं एक बोलता है बील बेज तो आज हम आपको बता करadasme है कि मान लीजे यह दों एक्सल है चक्का है फॉर्फर इजर दौ जो च क्छा चक्का अर्यां। यह तोली बन गिया हमारा इस टोली में दो एक सल का जो यह दिल बिस्टेंस होगा यह इस को बोलता हैarna गील गेज बील बेस और ICF integral code factory ICF जो गाड़ी होती है उसका जो बील बेस होता है वह होता 8896 mm याद रखिये और LHB का जो टोरी होता है LHB का जो भोगी होता है भोगी है टोरी एकी को बोलते है इसको भोगी भी बोला जाता है इसको टोरी भी बोलते है पूर्ट ने बोटे पोच बताएंगे को इसको बोटते हैं तो आई सेफ का जो बील बेस होगा आई सेफ का जो बील बेस होगा 286 होगा याद रखे डिपार्टमेंटल एक्जामें हमें सब पुछा जाता है और लेट बी का जो दिल बेस होगा उसके बाद अता का एसनलम का मालगारी ऐसे जो बेस होगा वो दूःजार पलस माइनस पाँच में इसके बाद वह होगी इसका बील बेस दो हजार इमें होगा है यह पुछ पुछ चीज़ें इसको याद रखे है के जो माला गारी है उसका विल्ड जोगा दोजार इतल्जा के दूरी को बिल्ड बेस बोलते हैं सेंटर डिस्टेंस को बात बोड़ा जोगा उसका दूरी को बोलता है विल्ड वेस करेशना में सब्सक्राइब होगा है अब कभी कभी इसमें कुछ सब्सक्राइब हो जाता है यह बता जते हैं ताकि बाद में भी एक वर बताएंगा आपको याद हो जाएगा सब्सक्राइब गाड़ी होगा उसमें अस्पेरिकर रोलर बेरिंग जाता है अस्पेरिकर रोलर बेरिंग लेश्बी और कैसनर में दोनों में सब्सक्राइब काड़ी होगा उसमें अस्पेरिकर रोलर बेरिंग होगा और उसके बाद इसी बोगी मोता सिरिंद्रिकर रोलर बेरिंग होगा कि इस तरह से याद रखें कि बहुत इंपोर्टेंट डाटा है और इसके बाद बताएंगे बील का डाइमेंशन कि इसके बाद हम बताने जारें बील का डाइमेंशन जो वहरी इंपोर्टेंट है है तो सबसे पहंदे जो है भी पहले से बधान है इस तरए से पट्विक्षा हुआ पट्बी ढिब्शा वारतं है कि यह ठृर्ड-ब्रेल हो गया है यह हमारा गला ई कि यह तीन तरव के होता में लिए डरा लेकिन इसको पार तरह की दहाता थाए पाला बीजी है था मेटर मेगा और कि सब्सक्राइट नाय रोगेज हो गया और य्छंता होता है लाट मेंआईयोνεगेञ जो बीजी होता है इसका जो गेज इसका जो रेल गेज होता है ये दो रेल से इनर डिस्टेंस जो रेल का पट्री देखे होंगे पट्री का इनर डिस्टेंस तेरा इमम नीचे से लिया जाता है और यह जो गेज होता है यह दिस्टेंस होता है यह दिस्टेंस होता रहे हैं आपको विजी लाइन होगा बड़ा लाइन होगा वह होगा इसे हमारे अभी जितना भी है इंडिया में लगवाग ब्रोडगेज हैं कहीं कहीं पर मीटर कहीं पर नेरोगेज मिलेगा और कहीं कहीं पर लाइट नेरोगेज भी मिलता है और बाखी जितना भी हमारा रेल का पट्वी है सब है मारा 666 म का है मतलब ब्रोडगेज होता है यह इनर डिस्टेंस होता है और यह इनर डिस्टेंस के लिए जो रेलोगेज होता है 676 म मीटर गेज के लिए होगया यह जार एम हो कि नएरोगेज के लिए 742 म होता है अब आप जो लाइट ने रोगेज इसके लिए होता च्छेसोग दशाजना यह याद रखी ब्रोडगेज के लिए आपको 676 म होगा ज्टेंस के लिए पाट्री का इनर डिस्टेंस यह पट्री के बीच की दूदी को बोलते हैं रेल गेज रेल के जबी मेजर करेंगे तो उपर वाला जो टॉप है टॉप से 13 मेजर करते हैं तो यह होगी आमारा यह जो रेल का पट्री है इस तरह से अब हम बील का देखे में बील के बारें जानी में बील का डाय मेजर करते हैं इस तरह से मानी जो बील है हमारा यह अच्छा से नहीं बन आपके गर बता रहें चाहत पर आसा कि यह पहुंजबी है रहें आइए तरह से कर्व राता यहां पर जानते होंगे आप देख रहें हैं यह कर्व बनाएं यह से क्रस्यान करते इसको बहुते हैं फ्लेंश कि लते क्रेंश यह मस्कुर्इट तो थिरला है यह टिलेट सु स्देटाम ने रोता है किना कर और होता है यह कितना कर वता है यह 1gehen 20 गार बता है यह फंचे यह लेंज नहीं थोड़ा Öま और ये फ्लेंज कितना कर्व होता है 1 3 2.5 इस तरह से ये फ्लेंज का जो कर्व होता ना वह 1 2.5 होता है और ये 1 ये वान इन 20 पा उद्रेंटि आपके वान पॉली कर्व रहता है वाटिरी वान-ेन 20 करव बनाया जाताओ यह इंडियान ओन वान चुन फेंटी करव था जोन के लिए और रिकर निवान इन 20 करो ते लिए वान इन फट्री वी वाणि टुवंटि जो गी यह एक सिर्ज बता रहें हैं है पण्राइड क् समय जब करते हैं करते हैं वो करेशा यू पोइंट से नीचिंए ट्लीब है कि या दर्ट के नहीं यह मेजर करते हैं त्रेड का डायगीटर यह मेजर करें त्रेड का डाया होगा अब यह डाया ICF की निज़ती है ICF मतलब इंटीग्रल को इस देखो में गुलू लंका जो पोच होता है इसका जो चक्का होगा इसका जो नया नया घर का डाया होगा यह डिस्टेंस प्रेड का डिस्टेंस बोटह आए नहां कि प्रेन का डिस्टेंस थे देंस आगे DJikke I am 7.9phase 511 यह जिए है तो हप्योगित आख़ो why मेजर सबने मलीचりました कि यादर कि आएसल जो फोच वे उसका जो बोगी उसमें जो चक्का लगा हुआ है उसका चक्का का डायमीटर 915 मुंता नयाम है अफिक आर्ट सो शैति से मंद पर जाद रखेंगे और जो कर्णेमिंग लिमिट है आप सो पचीस में कि यानि आए सियव का चक्का का रेन का चक्का का नया डाइमिटर होगा 915 मांग का लाइस अपीस होगा आप सो शैथिस में का जब गए कर्णेम लिमिट होगा आप सो पचीस में इसके बाद आते हैं लेज़ी का फुल फरोंतर लेंक की होग में भूस आप देखों में लाल वली कोच लेज़ी पोच होती है यह बहुत ही संदार कोच है आज कर जितना भी कोच बन रहा है लेज़ी कोच ही बन रहा है ऐसे कोच का जबाना गया तो चार पांश लाओ चलेगा इसके बाद आता है उसके बाद आता है उसके बाद आता है है कैसे ना के सब्सक्राइब माल गार कर दो माल गार को जो पेज़े हैं उसमें चया लगा हुई तो चया अजया मैं आपने आप है कि यह फजार एन अ और इसका जो लाज्टों होता है वह 999 से मों पर होता है नो सो नहीं से मों लाज सो पीशू होता है और इसको कंदेम करते हैं 906 तो इसके बाद कि तो हो गया में इसके बाद आता लोको मोटी डीजल लोको डीजल टीजल है कि लोको मोटिव को के लूको मोटी डीजल में इंडिया में सबसे बड़ा चक्का अगर किसी का बंता है तो लोको मोटी की का बंता क्यांकि यह आता है K мы सबसे बड़ा चक्का बंता लोको मोट डीजल लस्स बानवे मह podéis commissions को थे आप देगा होता है तो दीजर लोकों का चक्का का जो डायमीटर होता है ध्रेड का डायमीटर बोल रहें ना कि फ्रेंज का डायमीटर बोल रहें ठीक है हम फिरेट कड़े मिटर में पड़ते हैं वह उता 1042 अंगम का दा सब्सक्राइब का और कंडम लिमिट होता है एक है शुन लाइन इसके बाद आता देमू कि देमू का जो नया चक्का आता है नो सो बामन अंगम का होगा और आप सो पचासी पर इसको दा सब्सक्राइब का होगा आप सो पचासी इमाम इसका लास इस होगा और 877 इमाम कर दिया है इसके बाद आता है इसको पूरते वह भी लूग कंटेनर बागन इतना भी इतना बागन उसको चक्का दिख्टी चोटा रहा है कि डियाजी द पाम का आठ सो चाएवंपा नया तका अथा करिया जाता मैं सिते हेंज दारे अइस तरह से देखे इस तरह कि सब्सक्राइब निदा किसमें यूज किया जनकेर आधा तो में कुरा है रेलेवी का है इन रेले में में इजी डिमनेंशनшей का शकी रिघा है इसके बाद जनेंगे मादम संपनेंस अडिपशन कितना कितना एक अथिर threatened मालीजिए एक तर्फ European जब अक्रफ बैसान पर दो चखा लगाने में और एक बोगी में तुक् Singapore दो यख सरे लग गई दूत Tickay और कि बूछ बनाएं जब कोच बनाए हम यह हो गया हमारा कोच कि एक क्सल हो गया एक एक सल पे दो चक्का लगा एक भोगी में चार चक्का लगा और एक कोच में जो पूरा बोली कोच होँज में आप चक्का लगा है। और इसमेंशन डिफ्रेंस देखिये। जो कोचिंग के लिए इसमें ICF है, LHB है, कि यह LHB-ICF के लिए डिफ्रेंस दिया जाता हूँगा। इस चक्का और इस चक्का का डामिटर डिफ्रेंस कुछ होगा। और इस चार चक्का में पुश्रेंस ओगा आए लिए एक एकसल पे दो चक्का जब देते हैं लगाते हैं इस चक्का का डिमेंजिने डिफ्रेंस फिर के लिए 0.5 mmS ज्यादा नहीं होना यानि मांग दीजिए एक चक्का का डाइमीटर हमारा 914 mm है तो दूसरा चका 914.5 mm हो सकता है ठीक है यानि 55 mm का डिफ्रेंस तक ही इसमें एक एक्षर में चले है फिर यही जब बोगी में बात आ जाएगा तो 5 mm तक एलाव है जानि चारओ चक्का के बीच में डिफ्रेंस कीमें मैक्सिमूं 5 मं तक कर सकते हैं निकिसि कर नूशर चवदा किसी कर नूशर 3 किसी लूशर 12 किसी कर नूशर 11 कर सकते हैं इसके बाद जब इस पोच में जाएंगे तो पोच के लिए आपको 13 एमम यह डामेंशन डिया गया कि एक एकसल पे दो चका लगा जो चका का डामेंटर डिफरेंस कितना तक दिया जा सकता है एक एकसल पे पइन हम और एक गोगी बोलते हैं या टॉली बोलते हैं इसको इसको बोल जो बोले के डिछ आई शर्म को पाउं कर मिया को छो एगे बीटे और कि दो चका को मेंने दो जोटा इसको सब्सक्रेंण तो पांच इसमें तक दिया सकता चारो चक्ता और तेरा मम का मैसमम दिफ्रेंस तक दिया सकता हमारा पोच हो यह तो हो गया हमारा कोचिंग के लिए अब है बागन बागन के लिए एक एक सब्सक्राइब को चलेगा जब भूगी की बात आएगी तो वहां हम 13 मंतर दे सकते हैं और वही जब कोच बागन का आएगा बागन का कोच वह 25 मंतर दिया जा सकते हैं इस तरह से यह यह फोलो के आता बागन में और यह फोलो के आता आएशिया पेरेश भी कोचिंग यही फोलो आता चक्का का डायमेटर डिफ्रेंस दिया जाता अब इसके बाद हम बात करेंगे दिल डिशेक्ट के बाद तो इसमें दिफ्रेंस-प्रार्व्र कोचिंग नाम आता सबर्य नाम पर तो नाम अनुट है खूं जी घिपेक्ट कि फ्लेंज दिफेक्ट क्या है कि ला है साथ फ्लेंज क्या होता यह भाइस रहता यह सरा यह रहता है हम चाँदा जाता है इसको पूलते है सार्प तक हो जिए हो जो गया इसका मतलब है गारी इस से क्या होता है तो गाली दो भागों बढ़ जाते हैं एक चला जगा पाकिस्तान और एक चला जगा बंगलानेश तीक है अब दो भागों बढ़नेश इसे बचाने के लिए यह इसको बोलते हैं यानि यह घट जाता है इसके बाद आता है या शाख दे बाद का मस्य है इस इन फीनेंश के मतलब जीन होगी थीन फ्लेंज मतलब पतला हो गया है यह क्या हो गाए यह पहले मोटा था तुर जादा था यह उन्टी इस ओएंट को रहे मेंब्रक्राइब देखे दीर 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 पतला वरा पतला और यह पतला हो रहा जो जो होता है यह वह मान के चलिए यह उन्तीस पॉइंट फोर था यह हो गया आपका 22 अम्म और एक हो गया जब पॉइंट पॉइंट पॉर आप आप इसम्म हो जाए तो यह हाइस प्रेंट में चला सकते इसको एक सुद्ध के अपर आवर व्ला में जिसको चला सकते लेकिन आपको सुद्ध होने के कारण क्या दिक्कत होता है यह पट्री पर चड़ जाता पार कर जाता है इसको भी बचाना यह हो गया यह चाहिए थीन फ्लेंज इन फ्लेंज हो गया कि यह घटके बाइसमम हो जाए यह तो सोल्डाइम प्लेंज हो जाए और ज्यादा दिक अधर घड़ाद इसके बाद आता है आपका डीप फ्लेंज जाए तो दिप फ्लेंज क्या आपको लिफे फ्लेंज होता है में इसतर सुब्वा और यह जो इबिस्ता है चते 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 घिस्ता है यह जो जाता छुदा otherwise किस प्लेट पूर जाएगा तो रेट गुर्गतना गरस तुलेट किसको बोलते हैं जो पट्री को जोडता है इसको बोलते हैं इसको बोलते हैं और यह फिस प्लेट हमेशा कि बीच में लगाई जाता है जो पत्री जोडता है पीस प्लेट को काम ही है दो पत्री को जोड़े रखता है तो इसको लगता है तो अटोर्थिक एक डिलो रखना गरस तो यह था पॉइंट फायरेवला 35 हो जाए तो डिप्रेंज हो गया और यह अगर वाटीस एमां वाटीस एमां तक चला गया मतलब यह 110 एम पर आबर बला में चला सकते हैं हाय स्प्रिट तक बटीस एम तक लाग गया था ठीक है इसके बाद आता है आपका कि रूटेंटेटेश लोरूटेटेश इसको बहुत है लोरू रेडियस के मतलब क्या था इस तरह से पाहण लीचे पालेंज है और यह फ़रसा प्षया किस तरह स्वाए यह जो है ना रेडियस यहां पर होता है यह ना यह होता है शोला इमम बला अगर 13 मोर्प हो जाए कि इसी को बोलते है लोर रूट रेडियस हो जाएगा तो आटोमेटिक ही चाका रेल के कट्री पर चड़के पार कर जागा इसके कारण भी तुर राटना गरश है संब्सक्राइब करेंगे लोग तंकी जवीस सब्सक्रेडियार कूंख नुमारक फ्रिजुजकर लाग से क weapons में कसी है यहें जैंच सर्प्रíemस प्रियस में 113 कंछ सो नुमम करण पनखें ते रा है तो किना वीतसे तो पहल च tooth आफूब खं़ इसके कारण भी क्या होता है रेत पटली के पार कर जाता है इसके बाद बात करेंगे हम यह तो फरेंज डिफेक्ट हो गया फ्रेंज डिफेक्ट के बाद आएगे टायर डिफेक्ट अ ताय डिफेक्ट तायय डिफेक्ट इंपके डिफेक्ट टायर डिफेक्ट्स में घृ थे अरत है थेकल मेजरमेंट का आप कर सकते हैं टाइर डिफेक्ट दिए जाता एक छोटा सकते हैं तो होलो टाय के मतलब क्या आता हुआ से मैं अगर यही वाला चीज़ वा इस तरह सो क्या इसे हो जाए कर देखने खराब लगड़ा है ठीक है यह वान ट्वंटी था यह ट्वंटी इन वान हो जगया है याद रखिए कंवाट कैसे हो रहा है यह इंकरानेशन था वान इंट्वंटी का हो क्या गया ट्वंटी इन वान इसको बोलते हैं होलो टाय और इसके करण जब गेज रखिए और तो यह जन्हें यहां पर गयपार सुप्ष तो यह भी गड्रतना गरश को सकता इसके इसके भी बचना चाहिए बचाना चाहिए व्लोटाइब के बाद आता है आपका फलत्वन कि इसके बाद आता है अब का फलैड जूसरा नंबर गट्रवकर है अका है यह प्लाइक क्या होता है चक्का जो होता है इसे बोल है चक्का बोल नहीं रहता है यह थोड़ा से यहां पर यह फड़ा ही हो जाता है कि इसे सीधा और यह जो चक्का था यह चक्का हो गया फ्लाइक है तो आपको दर्मान लगाई यह चक्का गोल है तो तो बहुत अच्छा से भूब कर रहा है रेल पठ्री को पर जब ऐसा हो जाएगा क्या हो खटल खटल अब आ जाएगा दूसरा इसका बेरिंग खराब हो जा तो फलाइक टायर जोता आईसीअ एक पी तैसनद माल गारी मांके चैसे माल गारी निएक है सब को याद लेगा माल से माल गारी लिएक पचास एनों तक एलाव कि अगर यह पचास एनों तक ख़लाइड हुआ है दो पर भी गारी चलेंगी कि लेजबी में 45 एम तक लाव में चक्का एडिए उसका चक्का में जो फलेट में स्टायर का फ्लेट होगा चक्का जोुक्षाइगा पैतारी से उन तक लाव उस पर भी चलेगा गारी में उसे नीचे तक रोण चाहिए अमाल गारी में शाथ याद रखेगा बहुत-बहुत इसके बाद आता थीन टायर बतायत है तीन टायर अभी फिर आदिट नहीं होता अगाइन है त्साइब थिश्ड क्या था कि मान लेजिये कि यह इस तरह से चक्ता है और और ये यस लिए या गया इसका भी पुनित होता था और उसमें टायर अलग से लगाया लगा ये टायर जो है ये टायर ये अलग से लगा रहाता था रिवेटिंग किया हुआ रहाता था समझ लीजिए इसमें रिवेटिंग किया हुआ रिवेट मारा रहाता हुआ और जब ये टायर खिया जाता था उसको चक्का बहटा दिया जाता लेकिन अभी पिया ये टायर ही अटा फिलाल यह बन रहता है और यह कितना तक जाता था यह 33.5 यह रहता था और कॉंझ होता था पचीश नहीं कि नाया में जो टैयर लगाया जाता था उसका मुटाइज टैयर का मुटाइज वास्ट पूंटाइज यह रहता था कि इसके बाद आता है तुछ इसके बाद भी बहुत सारा भी इफेक्ट है जिसे बता रहे हैं आपको सेल्थ्रेड क्या होता है सेल्थ्रेड के मतलब हो कि चक्का में यह जो चक्का है रेल का लोहा का P से पुपढ़ा जहां ताहँ से निकलता है तो हिंसल्थ्रेड प्रमार से निकलता है подт pure जहां तहाँ से पीजियागा जयता है लोहा करओ फिर kitty स्थने करता बाता है इसके बाद आया तो अट दीजिर दैट सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब में क्या था चक्का का थ्रेड को है यह फोड़ा सा इसे तुपड़ा तूरा तूट जागा कि प्राइब तूटना है थ्रेड का या फलेंज का तूटना हो अगर तूट गया उसको सब्सक्राइब तूट गया मतलब सब्सक्राइब निकालता तूटना सब्सक्राइब कि इसके बाद में दूटना में वह था इस ऐस्प्रेंड रेंथ है तो यह जो रिम है इस तरह से करेक हो जाता था और इस क्रेप करेंगे कारण इसको सर्विस से हडा जाता अगर मैं आया तो यह जो है हमारा चक्का जो है तूट जाएगा चलते चलते और इसके करना स्प्रीड रिम बला जो भी केस आता था चका को करनेंग कर दिया ठीक है और इसके बाद जो आया एक चौंथा नंबर तो थर्मल करेंग आया थर्मल अरुद धर्मन केरों करेग क्या होता है थर्मल करेंग में क्या होता है ड्राइवर मारता है तो चको अचानप ऊपर चका जो है अचानप उप्ता जिसके कारण इसको बोल दिया फर्मल करेग होने के कारण इसको भी रिजेट करते हैं इसके बाद आगे पाजमा नमबर पे हीट करेग है कि यह कुछ ऐसा ही है कि एक पोजीशन पर चाक किसी एक खास पोजीशन पर चलते-चलते-चलते लाज लाल रंग हो गया तो इसको क्या करता था यह करें यह करनी होता था और इसको फिर से पर हाइलिंग के लिए देखें चबेंदा यह इस तैनल लेकिनल जोगे सरसे आपको ही डीफेक्ट देखें तो मैं यह consistently इनके ओड़ी है यह एक्सल एक्सल के यहां पर गेरिंग लगा हुआ है जिस बेरिंग लगा लगा लाता है तो चलते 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 क्या होता गेरिंग हम यहोट आप है प yeter यह है एक्सल करीन का हुए अधर हमें अगंगो यह पूरा मॉला हो जाता है और त्रğlकिस इसे अंदर नहीं आप अब अब टेस्ट किया जाता है किसी तरह के क्रेक का घुजायस ना हो और रेल्वे या तरह सुगम और सपल हो और सुरचित लोग एक असां से दुसरे साथ पहुंचे उसके लिए बहुत तरह के चेकिंग किया जाता है तो डिस्क का युश्टी तो पुरा संभव नहीं है लेकिन एक्सल का होता है तो इस तरह से एक्सल का युश्टी करा के एक्सल लगाया था एक्सल अबिल्ट परसेट के बारे में पेसला का वीडियो आप पुरा अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब किजिए शेयर कर य जय हिंट, जय भारत, जय निंदे